आज के क्लास में हम पढ़ेंगे Diaphragm Pressure Gauge के बारे में। ये भी एक प्रकार का मैकेनिकल गेज है जिसका यूज़ हम प्रेशर मेजरमेंट के लिए करते हैं। Diaphragm pressure gauge, it is used for low pressure measurement. Low pressure measurement करने के लिए हम Diaphragm Pressure Gauge का यूज़ करते हैं। ये दो टाइप का होता है, एक होता है मेटेलिक, दूसरा होता है नॉन मेटेलिक। मेटेलिक में गुड स्प्रिंग कैरेक्टरिस्टिक होता है और नॉन मेटेलिक में नो इलास्टिक कैरेक्टरिस्टिक होता है। मतलब मेटेलिक में क्या रहेगा, इलास्टिक कैरेक्टरिस्टिक बहुत अच्छा रहता है, इसलिए हम मेटेलिक को यूज़ करते हैं। Diaphragm Pressure Gauge का वर्किंग देखते हैं। ये हमारा फिगर ए है, इसमें प्रेशर पी है, इसका वैल्यू क्या है, जीरो। मतलब अभी क्या है, हम प्रेशर अप्लाई नहीं कर रहे हैं। इस कंडीशन में जो हमारा डायफ्राम है क्या है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है। ये क्या है, हॉरिजॉन्टल है। यहाँ पे रॉड में भी कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, कि रॉड है इसमें भी कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, ये रैक है इसमें भी कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है, पिनियन में भी कोई रोटेशन नहीं हो रहा है। कब? जब प्रेशर जीरो है। Now when pressure increases at bottom the diaphragm get expand upward side. Figure B में क्या कर रहे हैं हम, प्रेशर इंक्रीज कर रहे हैं, प्रेशर को बढ़ा रहे हैं। तब हम देख रहे हैं जो डायफ्राम हॉरिजॉन्टल पोजीशन में था वो क्या हो गया है, थोड़ा सा एक्सपांड हो गया है। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है। एक्सपांशन होने के बाद जो रॉड इस डायफ्राम से कनेक्टेड था वो क्या हो गया, उसमें मूवमेंट होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट होगा, क्योंकि एक्सपांशन अपवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है। तो ये रॉड जब मूवमेंट करेगा तो ये रैक में भी मूवमेंट होगा, रैक भी ऊपर मूवमेंट करेगा। जब रैक मूवमेंट करेगा तो पिनियन क्या करेगा, रोटेट करेगा। अब इस अरेंजमेंट को मैं आपको और दिखाता हूँ। यहाँ पे देखते हैं, expansion of diaphragm move the stem upward. जैसे कि हमने देखा, जैसे एक्सपांशन हो रहा है रॉड भी, रॉड का भी मूवमेंट हो रहा है। This movement of diaphragm is transmitted to a rack and pinion arrangement. Rod का जो मूवमेंट है उसको हमने कहाँ पे ट्रांसमिट किया, रैक और पिनियन अरेंजमेंट में। अब रैक एंड पिनियन अरेंजमेंट को और अच्छे से देखते हैं। हमने देखा कि रैक का जो मूवमेंट हो रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है, और ये हमारा क्या है, पिनियन है। ये हमारा रैक एंड पिनियन अरेंजमेंट है, ये रैक हुआ और ये हमारा पिनियन है। अब देख रहे हैं रैक जब ऊपर जाएगा तो पिनियन कैसे रोटेट करेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा। और ये जो पॉइंटर है ये किससे कनेक्टेड है, पिनियन से कनेक्टेड है। ये हमारा क्या हो गया, पॉइंटर हो गया जो पिनियन से कनेक्टेड है। जब पिनियन एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा तो पॉइंटर भी क्या करेगा, रोटेट करेगा। तो जैसे ही रोटेट करेगा हमको क्या पता चलेगा, प्रेशर का वैल्यू पता चलेगा इस पॉइंटर के करस्पॉन्डिंग। तो जहाँ पे पॉइंटर आएगा वहाँ पे हम स्केल की सहायता से प्रेशर निकाल लेंगे। मेरे ख्याल से ये वर्किंग आपको समझ में आ गया होगा।
अब ये फिगर सी है जिसमें क्या हो रहा है, अब जो हमको पता है जो डायफ्राम है ये क्या है, इलास्टिक है, इलास्टिक प्रॉपर्टी होता है इसमें। तो इलास्टिक का प्रॉपर्टी होता है जब उससे हम प्रेशर और फोर्स को हटाते हैं तो वो अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है। जैसे जो टेनिस का बॉल होता है उसको जब हम कंप्रेस करते हैं तो कंप्रेस हो जाता है, और जैसे ही अपने जो फोर्स लगा रहे हैं हैंड से उसको रिलीज़ करते हैं तो टेनिस का जो बॉल है अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाता है। सेम डायफ्राम यहाँ पे होगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, जब प्रेशर को हम रिलीज़ कर देंगे, प्रेशर को हटा देंगे, तो जो डायफ्राम क्या होगा, नीचे की डायरेक्शन में मूव करेगा। तो डायफ्राम का मूवमेंट किस डायरेक्शन में रहेगा, इस डायरेक्शन में। तो रॉड भी कहाँ मूव करेगा, नीचे की साइड मूव करेगा। तो रैक का मूवमेंट भी नीचे के साइड रहेगा। तो जब रैक नीचे की डायरेक्शन में मूवमेंट करेगा तो जो पॉइंटर है, पिनियन है, वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा, रोटेट होगा, या जिससे हमको उसके करस्पॉन्डिंग प्रेशर मिलेगा। मेरे ख्याल से वर्किंग आप लोग को समझ में आ गया, बहुत इजी वर्किंग है, एग्ज़ाम में आता भी है। इसमें कुछ भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.